है यो गाईज आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाल हैंगी आप लोग आपके इंस्टेग्राम की प्रोफाइल में एक मिनिट से भी लंबा वीडियो के से अपलोड कर सकते हैं पूरे के पूरे 10 मिनिट तक का वीडियो जो है आप लोग अपलोड कर सकते हैं इस method के through तो अगर आप लोगों को जाना है तो ये वीडियो आपको शुरू से लेकर end तक पूरा देखना होगा तो आप लोग आपकी screen पे देख सकते हैं ये रहा वो एक video जो कि मैंने अपनी profile पे अपलोड किया है Instagram के profile पे आप लोग जाके देख सकते हैं username TechDishum ही है जो की screen पे आपको शो हो रहा है तो जैसे ही इस video में एक minute पूरा होता है तो आपको एक button मिलता है video के उपर keep watching का और user जब इस पे tape करता है तो वो IGTV के अंदर जाकर बाकी का remaining part जो है वीडियो का वो देख सकता है तो अगर आप लोगों को भी ये करना है आपके Instagram profile में आपके वीडियो पे तो आप लोगों को ये वीडियो शुरू से लेकर end तक पूरा देखना होगा क्योंकि आप लोग एक भी step मिस नहीं कर सकते है सब कुछ जो खेल है पूरा का पूरा वो IGTV का है तो आप लोग पूरा method follow करिए सबसे पहले आपको Instagram की profile पे आना है आपकी profile में अकाउन में और उसके बाद में आपको top पर message के icon के पास में एक icon मिलेगा IGTV का टीवी का icon एक छोटा सा उस पे आपको tap करना है ठीक है जिससे आप लोग जो है IGTV के अंदर आ जाओगे यहाँ पर आपको काफे सारे videos मिल जाएंगे काफे सारे videos मिलेंगे आपके following के आपके आपके लिए Instagram suggest करता है वो तो आपको आपकी profile पर जाना है profile में जाने के बाद में आपको यहाँ पर आपने जो भी videos upload की हुई है या फिर नहीं किये तो नहीं show करेगा की हुई तो show करेगा ठीक है तो यह आपकी profile है आपको plus icon पर tap करके आपको कोई भी video जो है upload करना है ध्यान रहे video 15 second से लंबा हो और 10 minute तक का हो ठीक है यानि कि आप 10 minute तक का video जो है आप लोग यहाँ पर upload कर सकते हैं तो as an example मैं यहाँ पर यह video select करता हूँ फिर से 1 minute और 37 second का यह video है 26 second का video है 1 minute और 26 second का तो यहाँ पर जैसे आपने video select किया तो आपको यहाँ पर preview यानि कि जो कि आपका video का cover है वो आपको कौन सा रखना है तो वो आप यहाँ पर select कर सकते हैं या फिर आप custom cover जो है custom thumbnail भी यहाँ पर लगा सकते हैं जो कि यह काफी सही option है काफी अच्छा option है ठीक है तो यह हो गई cover की बात cover आप select कर सकते हैं या फिर आप जो है custom cover यहाँ से upload कर सकते हैं कोई भी अलग से photo उसके बाद में आपको यहाँ पर next करना है तो यहाँ पर मैं next कर देता हूं next करने के बाद में आपको यहाँ पर title लिखना है description लिखना है और यहाँ पर जो सबसे main है जो नया update आया है वो है post a preview जो preview का option है उससे होगा यह अगर आप लोग इसे enable करेंगे तो आपके instagram की profile में यह show करेगा next option facebook का है अगर आपको facebook पे अभी upload करना है यह video तो तो आपको preview के अंदर क्या होगा कि जैसे ही आप यह post a preview वाला option enable कर देंगे तो उसके बाद में जो की मेरी profile पे हुआ है यानि की जैसे ही आप यह video post करेंगे publish करेंगे तो यह आपके instagram की feed में यानि की as a post जो है वो upload हो जाएगा show करेगा आपके followers को I hope आप लोग समझ के होंगे मैंने video अलड़ी post किया हुआ है तो मैं अभी यहाँ पर post नहीं करूँगा आप लोग मेरी profile पे जाकर भी देख सकते हैं username आपको screen पे दिख रहा है टेक डिशुम तो आप लोग search करें मेरी instagram की profile वहाँ पर जाकर मेरा जो latest video है वो आप देख सकते हैं एक मिनिट और 26 सेकंड का वीडियो है आप लोग भी 10 मिनिट तक का वीडियो upload कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के अब अगर आपको यहाँ पर कोई भी दिक्कत आ रही है आपको IGTV को लेकर कोई दिक्कत आ रही है आपको किसी भी टाइप की छोटी से बड़ी कोई भी दि कर दीजे मैं गोरा आपको मिलता हूँ अगलोर ऐसे ही किसी वीडियो के अंदर तब तक के लिए have a good day bye bye and stay safe